आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello welcome to Doubtnut. तो आज इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया कि let us consider the ionisation of HCl in the aqueous solution of CH3OH। तो ये हमें इसकी रिएक्शन दे रखी है, ठीक है। Selectthe correctstatement amongthe following, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रिएक्शन लिख लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे हम एसिटिक एसिड को, ठीक है, CH_(3)COOH प्लस उसको HCl से रिएक्ट करा रहे हैं, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, तो यहाँ पे CH_(3)COH2 positive प्लस हमें Cl नेगेटिव ये मिल रहा है। तो ये हमारा जो है एज ए एसिड एक्ट कर रहा है और ये एज ए हमारा बेस एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम ऑप्शन देखें तो ऑप्शन हमें बोला गया है कि Cl negative is a conjugate base of HCl। तो हमारा पहले देखना पड़ेगा कि हमारा कॉन्जुगेट बेस क्या होता है। कॉन्जुगेट बेस हमारा कौन सा होता है, जो हमारे H पॉजिटिव को एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, तो वो होते हैं हमारे कॉन्जुगेट बेस, ठीक है। और यहाँ पे हम देखें हमारा इस HCl का हमारा जो है कॉन्जुगेट बेस कौन होगा, Cl नेगेटिव होगा, ठीक है। ये इसका हमारा कॉन्जुगेट बेस होगा क्योंकि हमारा H पॉजिटिव को एक्सेप्ट करेगा, मतलब हमारी ऑप्शन वन की स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। अब ऑप्शन टू की बात करें तो ऑप्शन टू में बोला गया CH_(3)COH is a conjugate base of CH_(3)OH negative, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बोला है कि CH_(3)COH is a conjugate base of CH_(3)COH2 negative, ठीक है। बट अगर हम देखें, हम अगर CH_(3)COH में से अगर हम यहाँ पे H पॉजिटिव ऐड कराते हैं तो हमें यहाँ पे क्या मिलता है, तो हमें मिलेगा CH_(3)COH2 पॉजिटिव मिलता है। बट यहाँ पे तो हमें नेगेटिव लिखा हुआ है, तो मतलब कि हमारा जो है ये इसका कॉन्जुगेट बेस नहीं होगा। तो ये हमारा ऑप्शन गलत है क्योंकि ये इसका, ये हमारा कॉन्जुगेट बेस होगा, ठीक है, जो H पॉजिटिव एक्सेप्ट कर रहा होगा और ये हमारा एज ए एसिड एक्ट कर रहा होगा, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन टू गलत है। अब ऑप्शन थ्री की बात करें तो ऑप्शन थ्री हम बोला गया कि CH_(3)COH2 positive is a conjugate base of CH_(3)OH। तो यहाँ हमने दिखाया कि हमारा CH_(3)OH जो है हमारा कॉन्जुगेट बेस है हमारे इसका, ये एसिड है हमारा, बट यहाँ पे उल्टा लिखा हुआ है, तो मतलब ऑप्शन थ्री भी हमारा इनकरेक्ट है। अब ऑप्शन फोर की बात करें तो ऑप्शन फोर में हमें बोला गया कि Cl negative is a conjugate base of CH_(3)OH, जबकि हमने यहाँ बताया था कि ये हमारा कॉन्जुगेट बेस है हमारे HCl का, ठीक है, इसका नहीं है, हमारा CH_(3)OH का नहीं है, तो मतलब हमारी ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है, ठीक है, क्योंकि Cl नेगेटिव हमारा कॉन्जुगेट बेस है HCl का, ना कि CH_(3)OH का। तो इसमें हमें कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो यहाँ पे हमारी एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है, वो है ऑप्शन वन। तो हमारा आंसर है ऑप्शन वन। तो मैं आशा करता हूँ कि आप ये कॉन्सेप्ट समझ पाए होंगे। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।